नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग पॉलिटी का पार्ट टेन करेंगे और इस पार्ट टेन में प्रधानमंत्री से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस अभी तक पूछे गए एग्जाम में और जो रिपीटेड क्वेश्चंस है उनको मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है। साथ ही जो एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है जिन क्वेश्चंस की, उनको भी मैंने यहाँ पे शामिल किया है। इस तरह से टोटल हम लोग यहाँ पे कुल 25 क्वेश्चंस को करेंगे जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये मैं आपको बता देता हूँ, ये एसएससी रेलवे में अधिकतर पूछे गए क्वेश्चंस हैं इसमें, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिए और देखिए कि आप लोग 25 क्वेश्चंस में से कितना सही कर पाते हो। आप लोग अंत में अपना स्कोर जरूर बताना, ठीक है। मैं आपके स्कोर का वेट करता हूँ। चलिए, आज के इस वीडियो का सबसे पहला प्रश्न है, भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, क्या होते हैं? नियुक्त, निर्वाचित, मनोनीत अथवा चयनित, क्या होते हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नियुक्त होते हैं। अब नियुक्त कैसे होते हैं? देखिए, नियुक्ति जो होती है ये प्रधानमंत्री करते हैं नियुक्त प्रधानमंत्री को। अब कैसे, देखिए होता क्या है कि लोकसभा में जिस दल का भी स्पष्ट बहुमत होता है उसी के नेता को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नियुक्त करते हैं, ठीक है। इस तरह से आप लोग जान सकते हैं कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं, तो राष्ट्रपति करते हैं। कि किस दल के नेता को, जिस भी दल के, यानी कि जो लोकसभा होते हैं उस लोकसभा में जिस भी दल का स्पष्ट बहुमत होगा उसी के नेता को, ठीक है। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए, कभी-कभी आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति होती है किस आर्टिकल के तहत, तो 75 के तहत, अनुच्छेद 75 के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं, ठीक है।
एक ज़रूरी सूचना, अगर आप लोग एसएससी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आपको पता होगा कि जनरल अवेयरनेस सेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें जीए अकेले कैरी करता है 50 मार्क्स 25 क्वेश्चंस के साथ। इसलिए इसको ध्यान में रखते हुए Unacademy लाया है Lucent daily T twenty test series by Varun Awasthi sir with analysis. इसमें 15 टेस्ट सीरीज होंगे, जिसमें हर टेस्ट में 20 क्वेश्चंस होंगे और ये पूरे टेस्ट सीरीज में तीन analysis होंगे और ये बिल्कुल स्पेशल क्लास पर आधारित है और ये बिल्कुल फ्री है। तो आप लोग अगर इंटरेस्टेड हैं तो बिल्कुल जाकर के चेकआउट कीजिए, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है और अभी इनरोल कीजिए, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं? प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं? तो आप लोगों को मैंने ऊपर में बताया, राष्ट्रपति जी करते हैं आर्टिकल 75 के तहत, ठीक है। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। बहुत से बच्चे बोलते हैं टेलीग्राम के लिए, तो मैं उनको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ जो टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं। टेलीग्राम पे जाइएगा, वहाँ पे सर्च कीजिएगा The Study Line ऑफिशियल, क्योंकि बहुत से बच्चे बार बार कमेंट करते रहते हैं, जबकि मैं वीडियो में बता ही देता हूँ कि आपको टेलीग्राम पे जाना है, वहाँ पे सर्च करना है The Study Line ऑफिशियल और वहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। अगला है, प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? इसका भी राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति ही गोपनीयता की शपथ दिलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में एक व्यक्ति अधिक से अधिक कितनी बार प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हो सकते हैं? इसका यह मतलब हुआ कि कोई भी व्यक्ति हो जो प्रधानमंत्री के पद पर है वो कितनी बार नियुक्त हो सकते हैं? तो इसकी कोई सीमा नहीं है फ्रेंड्स, आप चाहे जितना भी बार बन, यानी कि जितना भी बार बन सकते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। तो कितनी ही बार इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, इसमें कोई भी सीमा नहीं है, आप जितना चाहे उतना बार बन सकते हैं। अगला है, भारत में शक्तियों का उभरता केंद्र कौन होता है, यानी कि कौन है, दोनों बात एक ही है। आप लोग जानते होंगे कि भारत में जो प्रमुख शक्ति होती है वो प्रधानमंत्री के पास होती है। इस तरह से वास्तविक शक्ति हो या प्रमुख शक्ति की बात करें या उभरता हुआ केंद्र शक्तियों का बात करें तो इसका राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि राष्ट्रपति तब क्या है। देखिए राष्ट्रपति जो है वो संविधान के अनुसार आपका प्रमुख कहलाता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि संवैधानिक प्रमुख कौन होता है तब आपको बताना है राष्ट्रपति होते हैं, लेकिन अगर वास्तविक प्रमुख कौन होता है तब आपको बताना है प्रधानमंत्री होते हैं। चूँकि आप लोग देखते होंगे कि अधिकतर जो भी कार्य होते हैं वो हमारे प्रधानमंत्री करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से भी आप लोग समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है? मैंने आपको ऊपर में ही फर्स्ट क्वेश्चन में ही बताया था कि लोकसभा में जो बहुमत होते हैं उसी के नेता को, यानी कि उसी के नेता को प्रधानमंत्री बनाया जाता है। तो इस तरह से जो लोकसभा का जो नेतृत्व करेंगे वो करेंगे प्रधानमंत्री। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, ठीक है। आप लोग बिल्कुल इसे समझते हुए चलिए। अगर अच्छा लग रहा हो तब इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और अपना टारगेट सेट करके देखिए कि आप 25 में से कितना सही कर पाते हो। कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताइएगा, ठीक है। मैं उसका नाम पढ़ता हूँ, साथ ही उनको रिप्लाई भी देता हूँ। अगला है कि संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? संघीय मतलब होता है केंद्र, ठीक है। क्या होता है? केंद्र से आप लोग ध्यान रखिएगा। संघीय मतलब होता है केंद्र, तो केंद्र के जो मंत्री परिषद होते होते हैं उनका अध्यक्ष कौन होता है? तो आप लोग जानते होंगे कि केंद्र में जो है प्रमुख जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। तो जो संघीय मंत्री परिषद के अध्यक्ष होंगे वो कौन होंगे? प्रधानमंत्री होंगे, ठीक है। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? ये बहुत बार मैंने आपको वर्तमान में कौन क्या है उसमें बताया था। अगर आपने मेरा वीडियो वो नहीं देखा या नहीं देखते हैं वर्तमान में कौन क्या है तो बहुत कुछ आप मिस कर जाते हैं। आप लोग अभी जाइए यूट्यूब पे सर्च कीजिए वर्तमान में कौन क्या है 2020, आपको पहला वीडियो मेरा ही दिखेगा, ठीक है। उसे आप लोग ज्वाइन कर लेना The Study Line ऑफिस, यानी कि The Study Line चैनल, ठीक है। तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी प्रधानमंत्री। आप लोग जानते होंगे कि नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री ही होते हैं, ठीक है। चलिए इसके बारे में आपको कुछ बताता हूँ। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी, तब आप लोग अगर जानते हो तो मन में रिपीट कीजिए, ठीक है, माइंड में इसे दोहराइए कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी, तब आपको बताना है 1 जनवरी 2015 को। कब हुआ था? 1 जनवरी 2015 को, ठीक है। कभी-कभी आपसे नीति आयोग का जो फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो फुल फॉर्म क्या होता है अगर आपको पता हो तो आप मेरे साथ बोलिए, नीति आयोग यानी कि NITI, national institutional for transforming India, क्या होता है फिर से दोहराइए, national institution for transforming India, Hindi वालों के लिए राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान, ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। और ये नीति आयोग जो है ये योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। कभी-कभी आपसे योजना आयोग के बारे में भी पूछ लिया जाता है कि योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी, तब आपको ध्यान में रखना है 15 मार्च 1950 को। और किसके यानी कि इसकी स्थापना किसने की थी, जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, कौन होते हैं? जो लोकसभा के सदस्य होते हैं, आमतौर पे वही प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसदीय यानी कि संसदीय तंत्र में वह व्यक्ति प्रधानमंत्री चुना जाता है जो निम्न का नेता होता है। तो निम्न का नेता यानी कि इसमें से कौन ऑप्शन है जो प्रधानमंत्री होते हैं, तो आपको पता होगा निम्न सदन, ठीक है। आपको मैं यहाँ पे कुछ बातें बता देता हूँ। अगर आपको उच्च सदन देखने को मिले इसका मतलब ये हुआ कि वो राज्यसभा की बातें कर रहा है। अगर निम्न सदन देखने को मिले तो समझ लीजिएगा वो लोकसभा की बातें बोल रहा है। तो लोकसभा में जो बहुमत होगा वही तो प्रधानमंत्री बनेगा, ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। फिर से मैं बता दे रहा हूँ कि लोकसभा को बोला जाता है निम्न सदन और राज्यसभा को बोला जाता है उच्च सदन। लोकसभा में जो सदस्य बनने की न्यूनतम आयु होती है वो होती है 25 वर्ष और जो राज्यसभा में न्यूनतम आयु होती है बनने की सदस्य वो होती है 30 वर्ष। वहीं राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है वो छः वर्षों का होता है और लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्षों का होता है। इस तरह हम लोग कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री का जो बनने का न्यूनतम उम्र है वो 25 वर्ष है, ठीक है। क्यों 25 वर्ष है? क्योंकि वो लोकसभा का जो है वो नेता होते हैं, इसलिए 25 वर्ष होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो सीधी बात है जो प्रधानमंत्री होंगे वही मंत्रिमंडल के भी जो है अध्यक्षता करेंगे। नेक्स्ट है आपका कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? मैंने पहले ही आपको बताया था आर्टिकल 75 के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं। और ये मैं बता दूं फिर से कि किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आप लोग देखिए कि आप लोग कितने अच्छे से इनको जानते हैं और समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। भारत में प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए? तो ऊपर में ही मैंने बताया लोकसभा के सदस्य होते हैं प्रधानमंत्री, और लोकसभा में जितने भी सदस्य होते हैं जो बनने की न्यूनतम उम्र होती है वो आपका 25 वर्ष ही होता है, और प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता होता है, इसलिए प्रधानमंत्री बनने की भी न्यूनतम उम्र कितनी होगी? 25 वर्ष होगी, ठीक है। मैं एक बार यहाँ पे रिपीट कर दे रहा हूँ, ये लोकसभा सदस्य बनने की उम्र है, ये राज्यसभा का सदस्य, और ये अगर आप राष्ट्रपति हो या फिर उपराष्ट्रपति और राज्यपाल, तीनों का जो न्यूनतम उम्र होता है बनने की वो 35 वर्ष होता है, ठीक है। यहाँ से आप लोगों को इतनी जानकारी मिलती है।
अगला है, किस प्रधानमंत्री ने एक बार पद से हटने के पश्चात दोबारा पद संभाला था? यानी कि वो उन्होंने पद से, वो पद से हट गए थे, लेकिन फिर से उन्होंने दोबारा उस पद को संभाले, वो कौन थे? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी, इंदिरा गांधी थे। ठीक है, और इंदिरा गांधी देश की प्रथम जो है यानी कि देश की प्रथम प्रधानमंत्री महिला थी। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है आपका, जवाहरलाल नेहरू के निधन के बाद किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया? जवाहरलाल नेहरू का जब निधन हो गया था तब उसके बाद प्रधानमंत्री का पद किसने ग्रहण किया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गुलजारी लाल नंदा ने किया था। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा, गुलजारी लाल नंदा। और उस टाइम जो गुलजारी लाल नंदा जो थे, थे वो एक कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में ग्रहण किए थे इस पद को। ठीक है, इस तरह से हम बोल सकते हैं प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री जो थे वो गुलजारी लाल नंदा थे। अब ये कार्यवाहक क्या थे, देखिए मैं आपको बताता हूँ। जब जवाहरलाल नेहरू डेथ किए थे तो वो तुरंत यानी कि उस पद पर रहते हुए ही डेथ किए थे। आप लोग ध्यान में रखिएगा, जवाहरलाल नेहरू का जब निधन हुआ था तो उस टाइम जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री ही थे। तो जब अचानक से वो उनकी मृत्यु हो गई तो इस तरह से गुलजारी लाल नंदा को तब तक के लिए यानी कि प्रधानमंत्री बनाया गया। ठीक है, तो इस तरह से कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने और ये कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कहलाए गुलजारी लाल नंदा। ठीक है, नेक्स्ट है आपके सामने, अविश्वास प्रस्ताव के कारण सर्वप्रथम किस प्रधानमंत्री को अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ा? अब आपको ये बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Morarji Desai. Morarji Desai के खिलाफ जो है अविश्वास प्रस्ताव जो है पारित हुआ था। इस कारण से प्रधानमंत्री उस प्रधानमंत्री को अर्थात मोरारजी देसाई को त्यागपत्र देना पड़ा। नेक्स्ट है आपके सामने, वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही त्यागपत्र दे दिया? और इस तरह से दूसरा क्वेश्चन इसी में बनता है कि वह वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जो कभी भी संसद का कोई भी सत्र में उपस्थित नहीं हुआ, ये भी पूछा जाता है। दोनों एक ही बात है। तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Chaudhary Charan Singh. Chaudhary Charan Singh Singh एक ऐसे प्रधानमंत्री हुए भारत में जो कभी भी संसद के सत्र में उपस्थित नहीं हुए। नेक्स्ट है आपके सामने, भारत सॉरी प्रधानमंत्री पद पर किसी एक कार्यकाल के लिए सबसे कम समय के लिए कौन आसीन रहे? अर्थात आपको ये बताना है कि सबसे कम समय के लिए कौन प्रधानमंत्री के पद पर रहे थे, सबसे कम समय के लिए। तो आप सभी जानते हैं ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, अटल बिहारी वाजपेयी जो है सबसे कम दिन के लिए प्रधानमंत्री पद पे रहे थे। और ये कितने दिन के लिए रहे थे? तो चौदह दिन के लिए मात्र। ठीक है, आप लोगों को सुनकर के आश्चर्य हो, हो रहा होगा कि अटल बिहारी वाजपेयी मात्र चौदह दिन के लिए ही प्रधानमंत्री पद पर रह सके थे। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगर इसका कार्यकाल पूछा जाए तब आपको बताना है सोलह मई उन्नीस सौ छियानवे से एक जून उन्नीस सौ छियानवे तक। ठीक है, जोड़ लीजिए आपको चौदह दिन देखने को मिलेगा। अगला है, सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति कौन थे?
तो इसका राइट आंसर का option number A, Rajiv Gandhi थे। ठीक है, मात्र 40 साल के थे जब इन्होंने प्रधानमंत्री का पद ग्रहण किया था। नेक्स्ट है, सबसे अधिक कम उम्र में, सॉरी सॉरी, सबसे अधिक उम्र में बनने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Morarji Desai ही थे। ये करीबन इक्यासी साल, कितना? इक्यासी साल के थे जब ये प्रधानमंत्री बने थे। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है कि प्रथम, सॉरी, प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका राइट भी आंसर होगा option number C, Morarji Desai ही होंगे। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगला है, अभी तक पद रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्यु हुई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखते हैं कितने बच्चों ने इसका सही आंसर दिया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन। तीन ऐसे प्रधानमंत्री हुए जिनकी मृत्यु पद पर रहते हुए ही हुई। आप लोग आपके आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि वो तीन कौन-कौन थे। चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ, अगर सवाल आ रहा है तो उसको दूर कर लीजिए। देखिए, सबसे पहले तो मैंने आपको ऊपर में बताया कि जवाहरलाल नेहरू भी पद पर रहते हुए डेथ किए थे। उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री और इंदिरा गांधी। फिर से सुनिए, जवाहरलाल नेहरू पहला, दूसरा लाल बहादुर शास्त्री और तीसरा इंदिरा गांधी। इन तीनों की मृत्यु जो हुई वो हुई पद पर रहते हुए, अर्थात प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए इन तीनों की मृत्यु हुई। कभी-कभी आपसे पूछा जाता है कि भारत के एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री कौन हुए जिनकी मृत्यु जो है देश के बाहर हुई थी, तो लाल बहादुर शास्त्री की कहाँ पर? ताशकंद में हुई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके सामने कि संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? तो ये भी पूछने वाली बात है क्या? मैंने तो अभी आपको पूरा वीडियो में यही बताते आ रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जो है वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति होती है उसके, उसी के पास। अगला है संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? आपको ये बताना, ये कई बार पूछे गए एग्जाम में कि संसदीय प्रणाली किस देश से लिया गया है, ये भी बात है। तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा ब्रिटेन। ब्रिटेन में ही सर्वप्रथम संसदीय शासन प्रणाली की जो यानी कि उसका विकास हुआ था और वहीं से हम लोगों ने संसदीय प्रणाली को अपनाया है ब्रिटेन से। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। आपके लिए अब लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है वर्तमान समय में भारत के प्रधानमंत्री कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा option number B Narendra Modi. Narendra Modi Bharat के अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री है और ये कितने नंबर के प्रधानमंत्री है? पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री है। इसके बारे में भी मैं आपको थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। देखिए, ये नरेंद्र मोदी जो है एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री है जिनका जन्म स्वतंत्र भारत में हुआ है। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एकमात्र ऐसे मंत्री हैं जिनका जन्म स्वतंत्र भारत में हुआ है। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो इस तरह से मैंने आपको कुल 25 क्वेश्चंस कराया, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप मेरे साथ कोई भी बात साझा करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख डालिए और अच्छे से जो भी बोलना है बोल दीजिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।